डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का MeeNCaT PC के चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम concept of internet, that means about the internet, internet के बारे में बताएंगे। आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, ध्यान से सभी लोग देखिएगा। Concept of internet that means, जिसका मतलब होता है इंटरनेट के अबाउट, बारे में। चलो हम देखते हैं इंटरनेट के बारे में। पहला point, internet is a global network of network. कह रहा है कि इंटरनेट ग्लोबल लेवल के नेटवर्क का नेटवर्क होता है। इसका मतलब समझिए ध्यान से, internet is a global level, internet is a global network of network का मतलब ध्यान से सुनिएगा। जैसे कि दुनिया में बहुत सारे नेटवर्क हैं। सपोज करो तुम इंडिया में एयरटेल का यूज कर रहे हो, ठीक, और किसी यूएसए में बैठे हुए इंसान के पास तुमने मैसेज किया व्हाट्सएप से, व्हाट्सएप से क्या किया, मैसेज किया, ध्यान से सुनिएगा, तो तुम्हारा मैसेज उसके मोबाइल पे पहुंचा। आपका नेटवर्क एयरटेल का है, उसका नेटवर्क किसी और कंपनी का होगा, और तुम दोनों के बीच जो डिफरेंस है लोकल नहीं है, बहुत बड़ी एरिया का डिफरेंस है, ग्लोबल डिफरेंस है। तो तुम्हारा एयरटेल, उसका दूसरी कंपनी का नेटवर्क, ध्यान से सुनिएगा, तो दोनों कंपनी के नेटवर्क आपस में मैच होकर के व्हाट्सएप पर मैसेज भेजना शुरू किए, बातचीत शुरू हो गई। तो इसीलिए कहा गया कि internet is a global network of network. ध्यान से सुनिएगा, internet is a global network of network. चलो दूसरा पॉइंट देखते हैं। दूसरे पॉइंट में क्या है, internet connecting computers one to another. मतलब कि आप इंडिया में अपने लैपटॉप, मोबाइल या डेस्कटॉप लेकर के बैठे हैं, दुबई, सऊदी अरब, ठीक, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, अपने फ्रेंड के पास बात कर रहे हैं पूरी दुनिया में, तो नेटवर्क के थ्रू आप दोनों आपस में कनेक्ट हो सकते हैं। नेटवर्क के थ्रू आप दोनों का जो डिवाइस है, हार्डवेयर है, वो आपस में कनेक्ट हो जाता है। तो इंटरनेट के मीडियम के थ्रू ही ऐसा पॉसिबल है, अदरवाइज नहीं। इसीलिए कहा जाता है internet connecting computers one to another. Internet एक दूसरे कंप्यूटर को जो कहीं भी हो आपस में कनेक्ट करता है। Point number three, it is derived something late 1970, 1960 to 1970। कह रहा है कि इंटरनेट जो ड्राइव्ड हुआ था 1960 और 1970 के बीच में हुआ था। अगर देखा जाए तो 1969 में इंटरनेट हमारा आया था, जिसका नाम था आर्पानेट।
इसीलिए कहा है कि derived something late 1970, 1960 to 1970। इसके बारे में ध्यान से सुनिए, इंटरनेट का ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट था कि इंटरनेट ड्राइव्ड फ्रॉम 1970 कहा गया है। 1970, एक साल पहले 1969 में। ड्राइव्ड समथिंग मतलब आसपास, 1970 के आसपास। तो 1969 में आर्पानेट इंटरनेट का फर्स्ट वर्जन आया हुआ था। ध्यान से सुनिएगा। अब है पॉइंट नंबर 4, internet is a super set of W W W. इसका मतलब क्या है? कह रहा है इंटरनेट डब्ल्यू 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 का डब्ल्यू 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 का जो है सुपर सेट होता है। कह रहा है कि इंटरनेट के बिना डब्ल्यू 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 काम नहीं करता है। सही बात है। किसी भी वेबसाइट को यदि आप ओपन करते हैं तो उसमें डब्ल्यू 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 आप पाते हैं। जो डब्ल्यू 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 है इसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब। ये आपके किसी भी वेबसाइट में, जो, जो वेबसाइट आप गूगल पे, क्रोम से, किसी ब्राउजर की हेल्प से ओपन करते हैं, सभी वेबसाइट में ये कंप्लीट कंपलसरी यानी मैंडेटरी होता है। अगर आप डब्ल्यू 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 नहीं लगाते हैं तो आपका वेबसाइट सिक्योर नहीं है। डब्ल्यू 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 को हम सब डोमेन के नाम से जानते हैं। डब्ल्यू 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 क्या होता है? डब्ल्यू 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 सब डोमेन होता है। डब्ल्यू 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 सब डोमेन होता है और इंटरनेट इसका सुपरसेट है। इसीलिए पॉइंट है internet is a superset of W W W. Point number five की बात करेंगे। कह रहा है इंटरनेट प्राइमरीली हार्डवेयर बेस। कह रहा है इंटरनेट जो होता है वो हार्डवेयर पर बेस होता है, सॉफ्टवेयर बेस नहीं होता है। एग्जाम्पल के लिए सपोज करो इंटरनेट का जनरेशन होता है। इंटरनेट का जनरेशन जानते हो? Two G, three G, four G, five G. India में आजकल फाइव जी चल रहा है। Two G, three G, four G, five G. इसका मतलब है कि आपका अगर नेटवर्क एयरटेल या वोडाफोन का फाइव जी का है तो आप फाइव जी चलाने के लिए आपके मोबाइल को भी फाइव जी होना ज़रूरी है। आपका मोबाइल यदि फोर जी है तो फाइव जी नेटवर्क नहीं चला सकता, कनेक्ट नहीं करेगा। तो ये जो जनरेशन है इंटरनेट का वो टोटली बेस होता है हार्डवेयर पर, मोबाइल पर। अगर आपका मोबाइल फाइव जी का नहीं है तो आप फाइव जी नहीं चला सकते हैं। यदि आपका मोबाइल फोर जी का भी नहीं है तो आप फोर जी भी नहीं चला सकते हैं। लेकिन आजकल इंडिया में सबकी मोबाइल फोर जी है, यानी कि अब हमारे इंडिया में लगभग 65% पीपल के पास जो है फाइव जी मोबाइल आ गया है, क्योंकि हमारे यहाँ के सभी नेटवर्क अब फाइव जी हो गए हैं। तो फाइव जनरेशन चलाने के लिए इंटरनेट का मोबाइल भी आपका फाइव जनरेशन का होना चाहिए। इसीलिए कहा गया है कि इंटरनेट हार्डवेयर पर बेस होता है। यदि आपका हार्डवेयर फाइव जी नहीं है तो आप फाइव जी नहीं चला सकते हैं।
अब आते हैं सिक्स नंबर पॉइंट पे। सिक्स नंबर पॉइंट ध्यान से देखिएगा, कह रहा है first version of internet. Internet का जो पहला वर्जन था उसको हम आरपानेट के नाम से जानते हैं। इंटरनेट का पहला वर्जन क्या कहलाता है? आरपानेट कहलाता है। आरपानेट का फुल फॉर्म होता है advance research project agency network. Advance research project agency NET for network. ARPANET का फुल फॉर्म होता है advance research project agency network. बात समझ आ रही है? आरपानेट के बारे में थोड़ा सा और जान लो। आरपानेट हमारा यूएस डिपार्टमेंट के डिफेंस ने बनाया था, यूएस डिफेंस ने बनाया था, यूएस की आर्मी ने बनाया था इसे, यूएस डिफेंस ने। कब बनाया था? 1969 में इसे बनाया था। 1969 में इसे बनाया हुआ है यूएस डिफेंस ने। 1969 में आरपानेट को बनाया था, आरपानेट बनाया था। अब हम देखते हैं आरपानेट के बारे में। आरपानेट के फादर का क्या नाम है? आरपानेट के फादर का नाम है Bob Taylor, T A Y L O R, Bob Taylor. ARPANET के फादर हैं B O B Bob, T A Y L O R, Bob Taylor. Bob Taylor कौन है? आरपानेट के फादर हैं। आरपानेट के बारे में भी आप समझिएगा, ठीक। अब आते हैं थोड़ा सा और आरपानेट के बारे में कुछ बताने का। आरपानेट इंटरनेट का फर्स्ट वर्जन है, आप सबको बता दिया हूँ। पूछा गया है क्या आरपानेट लैन है कि वैन है? आरपानेट लोकल एरिया नेटवर्क होता है कि वाइड एरिया नेटवर्क होता है? आरपानेट लैन है या वैन है? देखिए भाई, आरपानेट ना तो लैन है ना तो वैन है। आरपानेट प्रोटोटाइपिकल वैन है। आरपानेट क्या है? प्रोटोटाइपिकल वैन होता है, लैन नहीं है ना ही वैन है, ये प्रोटोटाइपिकल वैन होता है, ठीक है, ये प्रोटोटाइपिकल वैन होता है। आरपानेट को किस लिए बनाया गया था? इसको बनाने का मेन एम क्या था? इसको बनाने का मेन एम था शिक्षा के लिए, एकेडमिक के लिए और अनुसंधान रिसर्च करने के लिए। एकेडमिक और रिसर्च, शिक्षा और अनुसंधान के लिए आरपानेट को बनाया गया था, ठीक। चलो देखते हैं अब आरपानेट का जो अबाउट था वो हमारा ख़त्म हुआ। सेवन्थ पॉइंट की बात करते हैं। सेवन्थ पॉइंट इंटरनेट के बारे में कह रहा है इंटरनेट यूज आईपी एड्रेस, मतलब इंटरनेट इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस का यूज करता है, आईपी एड्रेस का यूज करता है। ध्यान से देखिएगा, अगर आपके पास, ध्यान से समझना, आईपी एड्रेस दो टाइप के होते हैं, I P V four, I P version four और I P V version six, I P four and I P six. ध्यान से सुनिएगा, I P four twenty eight bit का होता है और ये I P four बत्तीस बिट का होता है और ये एक सौ अट्ठाईस बिट का होता है। ठीक, I P के बारे में अधिक जानने के लिए आप हमारे I P V four और I P V six का वीडियो देखिए। ठीक है, चलिए हम इसकी बात कर रहे हैं। अब बात आती है किसकी? अब बात आती है इंटरनेट के एट्थ पॉइंट की। इंटरनेट का एट्थ पॉइंट क्या है? इंटरनेट का एट्थ पॉइंट है, इंटरनेट की शुरुआत किसने की थी? इंटरनेट की शुरुआत विंट कार्फ ने की थी, V I N T C E R F, Vint Cerf ने इंटरनेट की शुरुआत की थी। नौवां पॉइंट क्या है? इंटरनेट से सूचना भेजने के लिए यदि आप इंटरनेट से कुछ भेज रहे हैं, मैसेज भेज रहे हैं, पैसा भेज रहे हैं, तो दो प्रोटोकॉल का यूज होता है, आईपी प्रोटोकॉल और टीसीपी प्रोटोकॉल। आईपी प्रोटोकॉल का मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल, टीसीपी प्रोटोकॉल का मतलब ट्रांजैक्शन कंट्रोल प्रोटोकॉल। यदि इंटरनेट से आईपी और टीसीपी को हटा दिया जाए तो पूरी तरीके से इंटरनेट हमारा काम करना बंद कर देगा। तो आप सभी, मुझे लगता है, इस वीडियो को भली भांति समझे होंगे। यदि आपको इस वीडियो में कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। यदि आपको इंटरनेट के बारे में पूरी तरीके से समझ आ गया है तो आप जो है इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ये आपसे मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है। सभी स्टूडेंट्स हमारे वीडियो को देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।